आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है, माना एक समबाहु त्रिभुज ABC का केंद्रक मूल बिंदु पर है। माना इस त्रिभुज की एक भुजा सरल रेखा x प्लस वाई बराबर तीन के अनुदिश है। यदि त्रिभुज ABC के परिवृत्त तथा अंतर्वृत्त की त्रिज्याएँ क्रमशः r तथा r है तो r प्लस आर बराबर है। चलिए दोस्तों, इस प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम एक समबाहु त्रिभुज बना लेंगे जिसके शीर्षों को हम ए, बी तथा सी से प्रदर्शित कर देंगे। जैसा कि दोस्तों हमें बोला गया है कि इस त्रिभुज का केंद्रक मूल बिंदु पे है, तो दोस्तों इसके केंद्र का निर्देशांक आ जाएगा शून्य कौमा शून्य और बोला गया है कि इसकी एक भुजा सरल रेखा x प्लस वाई बराबर तीन के अनुदिश है, तो दोस्तों भुजा BC को हम x प्लस वाई बराबर तीन के अनुदिश मान लेंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा x प्लस वाई और तीन को इस तरफ ले आएंगे तो यह आ जाएगा माइनस तीन, यह बराबर होगा शून्य के। ठीक है दोस्तों, इसके परिवृत्त की त्रिज्या r के बराबर है, तो यहाँ पे ये आ जाएगा r के बराबर और इसके अंतर्वृत्त की त्रिज्या यह छोटा आर के बराबर है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हम आर का मान कैसे निकाल सकते हैं। हमें एक बिंदु दी हुई है और इस रेखा का समीकरण दिया हुआ है, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं आर बराबर होगा मापांक के अंदर ए गुना एक्स एक, तो देख सकते हैं ए का मान एक है और एक्स एक का मान शून्य के बराबर है, प्लस बी गुना वाई एक, तो देख सकते हैं बी का मान भी एक के बराबर है और वाई एक का मान भी शून्य के बराबर है। यहाँ पे आ जाएगा सी, तो देख सकते हैं सी के जगह पे माइनस तीन है तो यहाँ पे माइनस तीन आ जाएगा और इसके बटा में हमारे पास आ जाएगा वर्गमूल के अंदर ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग, तो ए का वर्ग आ जाएगा एक का वर्ग प्लस बी का वर्ग भी आ जाएगा एक का वर्ग। ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों हमारे पास आर का मान आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा माइनस का तीन और बटा में आ जाएगा दो का वर्गमूल। इसे दोस्तों हम लिख सकते हैं तीन बटा दो के वर्गमूल के बराबर, तो आर का मान हमारे पास आ गया। चूंकि दोस्तों यह एक समबाहु त्रिभुज है और परिवृत्त की त्रिज्या कोण सी को समद्विभाजित करेगी, तो हम कह सकते हैं कि ये वाला कोण आ जाएगा तीस डिग्री के बराबर और यहाँ पे देख सकते हैं यह भुजा बीसी पे लंब है तो ये आ जाएगा 90 डिग्री के बराबर। तो इस समकोण त्रिभुज में हम देख सकते हैं जब हम साइन 30 डिग्री का मान निकालेंगे तो ये आ जाएगा लंब बटे कर्ण के बराबर, लंब का मान आ जाएगा आर और कर्ण का मान आ जाएगा बड़ा आर। ठीक है दोस्तों, साइन 30 डिग्री का मान एक बटा दो के बराबर होता है और यहाँ से आ जाएगा आर बटा आर, देख सकते हैं यहाँ से आ जाएगा आर बराबर दो गुना छोटा आर के बराबर और यहाँ से दोस्तों हम आर का मान निकालेंगे तो देख सकते हैं ये आ जाएगा दो गुना आर का मान आ जाएगा तीन बटा दो का वर्गमूल। दो में जब इसका भाग करेंगे तो यह दो के वर्गमूल के बारे में कट जाएगा, तो यहाँ से हमारे पास आर का मान आ जाएगा तीन गुना दो के वर्गमूल के बराबर। चूंकि दोस्तों हमें आर प्लस आर का मान निकालना था तो यहाँ पे हम लिख लेंगे आर प्लस आर यह बराबर होगा आर का मान आया है तीन गुना दो का वर्गमूल प्लस छोटा आर का मान है हमारे पास तीन बटा दो के वर्गमूल के बराबर। तो दोस्तों इन दोनों को जब हम सरल करेंगे तो दो का वर्गमूल का गुना हो जाएगा इसमें, तो ये आ जाएगा तीन गुना दो छह प्लस यहाँ से आ जाएगा तीन और बटा में आ जाएगा दो का वर्गमूल। तो इसे दोस्तों हम लिख लेंगे नौ बटा दो के वर्गमूल के बराबर।
जब हम विकल्प में देखेंगे तो विकल्प दो में देख सकते हैं, दिया हुआ है नौ बट्टा दो का वर्गमूल तो विकल्प दो सही उत्तर होगा। आशा करता हूँ कि आपको इस प्रश्न का हल समझ में आया होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।